So hello and welcome guys, this is infotechshesh YouTube channel. Guys इस पर्टिकुलर video में आपको बताने वाला हूँ, एक क्वेश्चन आया था मेरे पास कि printer को कैसे VLAN के साथ एक्सेस कर सकते हैं। तो अगर मल्टीपल VLAN आपके साथ है, multiple different I T U I P use हो रही है नेटवर्क में, तो कैसे आप एक printer को सारे VLAN के साथ शेयर कर सकते हैं। चलिए गाइस वीडियो, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मैं सिस्को पैकेट ट्रैकर यूज़ करने वाला हूँ इस पर्टिकुलर टास्क को डन करने के लिए, और जिनका भी ये सवाल था उनको पता चल पता चल जाएगा कैसे क्या है। और गाइस आपसे रिक्वेस्ट है कि नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाएं और ऐसे ही अपडेट आप पाते रहें। CCNA दो सौ एक सौ पच्चीस के सीरीज़ पे मैं वीडियो अलग बनाऊंगा, बट ये एक क्वेश्चन था जो कि बहुत ही बार बार आया मेरे पास और मुझे भी लगा कि मुझे CCNA के पुराने सीरीज़ में इसको ऐड करना चाहिए, तो मैं यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ। सिंपल मैं दो दो स्विच लेता हूँ और VLAN फटाफट क्रिएट कर लेता हूँ। गाइज जैसे यहाँ पे मैंने ये ले लिया और मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, ये जैसे ये printer है, आप देख रहे हो ये printer डिवाइस है, और printer डिवाइस को भी मैं बाद में एक्सेस करूँगा। पहले मैं दो कंप्यूटर या समझो दो डिपार्टमेंट है, तो मैंने यहाँ पे दो डिपार्टमेंट ले लिया। अब गाइज जिनका भी ये सवाल है उनको मैं बता दूँ कि अगर VLAN जिनको नहीं पढ़े हैं तो प्लीज़ don't worry, मैं VLAN का वीडियो भी बनाऊंगा, VLAN के सारी चीज़ों को बताऊंगा दो सौ एक सौ पच्चीस की सीरीज़ में। तो ये VLAN 2 मान लिया है, चार डिपार्टमेंट है, और ऐसे ही एक इधर VLAN three, VLAN three है जो कि मार्केटिंग डिपार्टमेंट में काम कर रहा है। तो इन दोनों को हम क्या करेंगे, सिंपल केबल से कनेक्ट कर लेंगे। जैसे कि एफ जीरो स्लैश जीरो को मैं कनेक्ट कर लेता हूँ वन पोर्ट से और इसके दूसरे पोर्ट से कनेक्ट कर लेता हूँ इसको। तो गाइज़ ये हो गया। अभी इन दोनों कंप्यूटर को मैं डिफरेंट क्लास की आईपी दे देता हूँ, लाइक कि इसको मैं 192 की रेंज में दे देता हूँ। मैं थोड़ा सा वीडियो फास्ट बना रहा हूँ क्योंकि ये एक्सपीरियंस्ड पीपल के लिए जो CCNA पे ऑलरेडी काम करना जानते हैं। 1680.2 और इसका गेटवे हो जाएगा 192.168.0.1। तो आ, उनके लिए है जो थोड़ा बहुत CCNA के बारे में आइडिया है। बाकी जिनको ये समझ में नहीं आता है सो प्लीज़ don't worry, मैं कंप्लीट आपको VLAN जब तक समझा ना दूंगा बेसिक लेवल से तब तक आपको समझ में नहीं आएगा। तो ये हो गया। अभी तो फ़िलहाल गाइज़ ये सारे कंप्यूटर एक दूसरे से कनेक्ट हैं। मैं printer को भी कनेक्ट कर देता हूँ, थ्री पोर्ट से मैं कनेक्ट कर देता हूँ इसको। ये हो गया। printer पे एक आईपी दे देता हूँ। printer पे जो आईपी मैं किसी भी क्लास की दे देता हूँ, लाइक कि मैं 192 के गेटवे को दे देता हूँ यहाँ पे, टू का जो वन गेटवे है ये हो गया। और फास्ट ईथरनेट पे जाकर इसका स्टैटिक आईपी एड्रेस मैं दे देता हूँ printer का 192.168.0.2 ना दे के मैं इसको 5 कर देता हूँ और ये हो गया। उसके बाद गाइज मैं VLAN 1 में इसको ऐड, VLAN 2 में इसको ऐड करता हूँ, VLAN 3 में मैं HR department sorry marketing को कैसे करना है, देखो CLI mode पर जाना है आपको स्विच पर, और यहाँ पे इनेबल मैं करता हूँ, कॉन्फ़िगर टर्मिनल पे जाता हूँ, इंटरफेस एफ जीरो स्लैश सॉरी पहले VLAN बनाना है, तो यहाँ पे मैं दो VLAN बना लूँ, VLAN 2 और जिसका नेम हो जाएगा एच आर, और दूसरा VLAN हो जाएगा VLAN 3 जिसका नेम हो जाएगा मार्केटिंग। उसके बाद एग्जिट मैं करता हूँ, VLAN बन गया। Interface F zero slash one port को मैं स्विच पोर्ट एक्सेस करा देता हूँ VLAN 2 से। अब देखो यहाँ पे स्विच एफ जीरो स्लैश वन मैंने क्यों लिया, क्योंकि यहाँ पे देखो F zero slash one H R के लिए है तो मैंने एक्सेस किया। ऐसे ही 2 को मैं मार्केटिंग के लिए ऐड करता हूँ। तो दूसरा हमारा जो पोर्ट हो जाएगा इंटरफेस एफ जीरो स्लैश ये और 2, और यहाँ पे VLAN 2 की जगह क्या हो जाएगा 3। अभी दोनों डिपार्टमेंट से क्या हो गया, कनेक्शन हो गया। अभी यहाँ पे अगर मैं पैकेट भेजूँ गाइस, कि जैसे मैं ये पैकेट उठाऊँ और इस कंप्यूटर से इस कंप्यूटर पे भेजूँ तो अभी ये फेल हो जाएगा। और दूसरी चीज़ की अगर इस कंप्यूटर से इस स्विच पर भे सॉरी इस printer पर भेजूँ तो भी कमांड यानी प्रिंटिंग नहीं होगी, क्योंकि अभी यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट VLAN में ये सारी चीज़ें चल रही हैं। देखो यहाँ पे फेल हो जा रहा है, इस तरीके से कुछ हो रहा है। तो गाइज़ सबसे पहले हमें इस पर्टिकुलर स्विच को सॉरी printer को किसी VLAN के साथ ऐड करना होगा, या तो 2 में मैं कर दूं या तो 3 में मैं कर दूं। तो चलो इंटरफेस एफ जीरो स्लैश थ्री जो पोर्ट है, मैं यहाँ पे interface F zero slash three port को स्विच पोर्ट एक्सेस करा लेता हूँ VLAN 2 में। ओके, VLAN 2 में क्यों किया, क्योंकि 2 के अकॉर्डिंग मैंने इसकी आईपी दिया है। तो अभी फ़िलहाल यहाँ पे अगर मैं रिप्लाई लूँ तो इस कंप्यूटर से रिप्लाई नहीं आएगा। लाइक मैं दिखा दूँ आपको फिर से, इस कंप्यूटर से इस कंप्यूटर पर रिप्लाई नहीं आएगा, और सॉरी इस पीसी से इस printer पर सक्सेसफुल का एक मैसेज आना चाहिए। सक्सेसफुल लाइक कि अभी फेल हो जा रहा है, मतलब फेल हो जा रहा है, नहीं आ रहा है, रिप्लाई नहीं आ रहा है। तो 2 में ये भी है, 192 की रेंज में ये भी है, और फिलहाल ये भी हमारा 192 की रेंज में है, बट नहीं आ रहा है। अब मुझे क्या करना है कि एक कॉन्फ़िगरेशन स्विच के साथ करना है जो कि डिफरेंट आईपी और इन सारी चीज़ों को कनेक्ट कर सके। तो यहाँ पे हम 2600 सीरीज़ का एक स्विच लेते हैं, लाइक कि ये, और मैं इसको कनेक्ट कर लेता हूँ ये। उसके बाद आपने गाइस क्या करना है, आ, मैं इसको एफ जीरो स्लैश फोर को ट्रंक मोड पे डाल देता हूँ। तो interface F zero slash four ये हमारा क्या हो जाएगा, स्विच पोर्ट मोड ट्रंक। अब ये हमारा ट्रंक मोड हो गया। अब स्विच का काम खत्म, 4 ट्रंक। अब हमें यहाँ पे इनकैप्सुलेशन या इंटर VLAN कॉन्फ़िगर करना होगा ताकि सारे कंप्यूटर या printer एक दूसरे से कनेक्ट हो पाएँ। तो मैं सी एल आई मोड पर जाता हूँ, यहाँ नो लिखता हूँ, इनेबल करता हूँ, कॉन्फ़िगरेशन मोड पे जाता हूँ, इंटरफेस एफ जीरो स्लैश जीरो और इस पोर्ट को ऑन कर देता हूँ गाइस। ये हो गया। अब यहाँ पे जब ऑन हो गया तो आपने देखा कि अभी इस तरीके से तो मुझे एक पोर्ट पे दो आईपी नहीं दे पाएगी, या तो मैं 192 चलाऊं या तो 172। तो मुझे यहाँ पे सब इंटरफेस बनाना होगा। सब इंटरफेस बनाने के लिए मैं बाहर आता हूँ और यहाँ पे interface F zero slash zero point one, देखो सब इंटरफेस बन गया। अब इस पे इनकैप्सुलेशन की कमांड चलानी, encapsulation dot one Q space two, VLAN two का जो आईपी एड्रेस है गाइस, आईपी एड्रेस वो one nine two dot one six eight dot zero dot one two five five two five five two five five zero, और नो शट डाउन की ज़रूरत नहीं क्योंकि ये ऑलरेडी सब सब इंटरफेस है। ऐसे interface F zero slash zero point two बना देना है। जब टू बन जाएगा उसके बाद इसका इनकैप्सुलेशन जो होगा वो dot dot one Q space three हो जाएगा और इसका जो आईपी एड्रेस है वो वन सेवेंटी टू की रेंज में आएगा गाइज। ये ये अब ये हो जाने के बाद क्लियर हो गया। अब गाइज़ क्या मैं देखूं तो ये सारे कंप्यूटर एक दूसरे से रिप्लाई लेने लगे। अब मैं इस कंप्यूटर से आ, दोनों कंप्यूटर पे ping one nine two dot printer की आईपी फाइव है, फाइव से रिप्लाई आने लगा। आप देख रहे हो यहाँ पे तो रिप्लाई आने लगा। इस तरीके से आप इस कंप्यूटर से भी अगर फाइव से रिप्लाई लोगे, पिंग स्पेस printer से रिप्लाई, तो ये भी कंप्यूटर अब कमांड प्रिंट करा सकता है, मतलब ये भी प्रिंट मोड पे आ गया। तो लाइक अभी मैं देखता हूँ यहाँ पे, देखिए आ गया। तो ये है। अब इस तरीके से आप देख रहे हो कि मतलब हमारा पर्टिकुलर काम यहाँ पे अब देखो सक्सेसफुल ये भी हो गया और इस कंप्यूटर से इस कंप्यूटर पे भेजेंगे तो सक्सेसफुल हो गया गाइस। तो इस तरीके से आप एक printer को मल्टीपल VLAN के साथ एक्सेस करा सकते हो इन सारी चीज़ों पे। और जब भी आपको ये printer डिनाई करना हो या किसी एक VLAN को देना हो तो आपको printer को एक VLAN में ऐड करना होगा और यहाँ से इनकैप्सुलेशन की कमांड हटा देनी होगी, यानी इंटर VLAN हटा देना होगा। आसानी से वो printer सेपरेट VLAN में आ जाएगा। बाकी और भी डिटेल इसके बारे में बताऊंगा कि आ, कैसे कैसे क्या है, अभी बहुत सारे क्वेश्चंस इस पर बनेंगे जो कि हम लोग आगे डिस्कस करते हैं। I hope guys video आपको पसंद आया हो, पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you and good bye.